इंडेक्स हमारा क्या होगा, सारे के सारे वीडियोस किस हिसाब से किस डेट को डल रहे होंगे यहां पे हमें पता चल रहा होगा। Hey guys, this is boy Aman Dhattarwal और आज वीडियो में हम बात कर रहे होंगे कि कैसे आप एक ड्रीम कंपनी को क्रैक कर सकते हो। एक ऐसी कंपनी जो कि 30 लाख, 35 लाख, 40 लाख, 60 लाख, 70 लाख या फिर 1 करोड़ से ऊपर का पैकेज देखती है पर ईयर। चाहे आप एक इंजीनियर हो या ना हो, चाहे आपके पास कंप्यूटर साइंस स्ट्रीम है या ना हो, उसके बावजूद यार हमारा क्या करेक्ट पाथ होगा, कहां से पढ़ना है, कितना पढ़ना है। और ये वीडियो यार सिर्फ मैं नहीं बोल रहा हूं, हमारे यहाँ 7 लोगों की टीम लगी है। एक ऐसे व्यक्ति जिन्होंने गूगल क्रैक कर रखा है, जीसॉक क्रैक कर रखा है, आरसेशियम क्रैक कर रखा है, माइक्रोसॉफ्ट क्रैक कर रखा है, आपकी जीएस क्रैक कर रखी है, अडोबी क्रैक कर रखी है। ये सारे व्यक्तियों की समरी ज्ञान आपको अगले 10-15 मिनट में मिल रही होंगी। ध्यान से सुनेंगे, बिना स्किप करे। एक एक मिनट बहुत महत्वपूर्ण है। अगर आप एक फ्रेशर हो, फर्स्ट ईयर स्टूडेंट हो जो कि जस्ट कॉलेज के अंदर घुसा है, या सेकंड थर्ड ईयर स्टूडेंट भी हो, तब भी उतना ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए। मिथ्स की यार सबसे पहले यार मैंने आपको ऑलरेडी क्लियर कर दिए हैं। चाहे आप कंप्यूटर साइंस स्टूडेंट हो ना हो, फर्क नहीं पड़ता, आप ड्रीम कंपनी फोड़ सकते हो। शायद थोड़ी अपॉर्चुनिटी कम होंगी, पर हैं बहुत लोग हैं जो फोड़ते हैं। आपकी चाहे अच्छा कॉलेज ना हो, उसके बावजूद आप ऑफ कैंपस के रास्ते से जा सकते हो, जिसके बारे में हम आपको डिस्कस कर रहे होंगे। कोई महंगा लैपटॉप नहीं चाहिए होता, जो आपके पास अवेलेबल है उससे आप कंटिन्यू कर सकते हैं। आपको बहुत स्ट्रांग होना पड़ेगा मैथमेटिक्स में, ये भी एक मिथ है। अगर 12वीं की मैथमेटिक्स के साथ ओके थे, ठीक थी, तो बस उतनी काफी है, इतनी ज्यादा नहीं लग रही होती। और आपका इंजीनियर होना भी जरूरी नहीं है, आप चाहे बीसीए स्टूडेंट हो। इनफैक्ट यहाँ पे मैं आपको अपनी टीम में एक ऐसे व्यक्ति से मिलवाऊंगा जिसने कॉमर्स स्ट्रीम ले रखी थी और जीसॉक क्लियर किया है। वो आपके लिए एक वेब डेवलपमेंट का कोर्स अभी बना रहे हैं। कुछ क्लिप्स मैं अभी आपको दिखा भी दे देता हूँ यूट्यूब पे, उससे अच्छा और डिटेल कोर्स नहीं है। अगले 10-12 दिनों में वो आ भी रहा होगा। यार कुछ फैक्ट्स भी हैं। इस पूरे वीडियो के दौरान मैं आपको जब रिसोर्सेज बता रहा हूँ तो उसमें एक रिसोर्स एक कोर्स है, और वो कोर्स यार अपना कॉलेज पे हमने डाला है, उससे बेस्ट कोर्स कोई नहीं है। ये ओपन चैलेंज दे सकता हूं मैं आपसे, चाहे कोई ऑफलाइन में 20,000 ले रहा हो, 40,000 ले रहा हो, 70,000 ले रहा हो, 80,000 ले रहा हो, लाख ले लो, 2 लाख ले लो। ऐसे बंदे जिन्होंने गूगल क्रैक कर रखा है, माइक्रोसॉफ्ट क्रैक कर रखा है, अडोबी क्रैक कर रखी है, आरसेशियम क्रैक कर रखा है, जीएस, जी सॉक, आप नाम लो, सारी बड़ी कंपनी, 7 व्यक्ति हैं ये जो कि अब आपका कोर्स बना रहे हैं। मैंने टीम और बड़ी कर दी है, पहले सिर्फ 5 लोग थे, अब 7 लोग इस कोर्स को बना रहे हैं। काफी ज्यादा एक्सटेंसिव है, सारे के सारे लेक्चर्स हमारे एनिमेटेड हैं, सारी थ्योरी को आपको डिटेल विजुअलाइजेशन के साथ बताया जा रहा होगा, राइट। और सबसे अच्छी बात फ्री है, यूट्यूब के ऊपर डल रखा है, कोई भी देख सकता है। यार प्लेसमेंट क्रैक करने के 4 बेसिक सिंपल स्टेप्स हैं जो कि मैं आपको क्लियरली बताने वाला हूं। कुछ पार्ट इसमें स्किप मत करना, ध्यान से सुनना।
अगर आज स्किप करोगे ये चीज आपको एक साल बाद पता चल रही होगी, बस फर्क ये होगा कि अब आप लेट हो। एक जमाना होता था 2013, 14, 15, जब आप कॉलेज के फर्स्ट सेकंड ईयर में मस्ती भी कर लोगे तब भी आपकी अच्छी प्लेसमेंट हो जाती थी। अब यार 2019-20 को अगर मैं देखूं, जब से आपका डिजिटल रेवोल्यूशन हुआ है, हर बच्चे को पता है शुरुआत से कि उसे क्या पढ़ना है, कंपनियां क्या पूछती हैं, कोर्सेज ऑनलाइन है। तो बच्चे फर्स्ट ईयर से पढ़ते हैं, कंपटीशन हार्ड है, शुरुआत के 2 साल दबा के पढ़ना, मस्ती करो पर साथ में पढ़ना भी है, ठीक है। दिन के 1-2 घंटे आपको कोडिंग को दो, ठीक है। ये भी बहुत ज्यादा बोल रहा हूं मैं, इतना भी दे दिया तो मतलब सारी कंपनी उखाड़ दोगे तुम, ठीक है। तो अब शुरुआत करते हैं। स्टेप नंबर 1, यार आपको सबसे पहले एक बहुत अच्छा सीजीपीए या परसेंटेज मेंटेन करना होगा। भैया ऐसा क्यों, हमारे सीनियर तो आके बोले थे कि 7 सीजीपीए भी मेंटेन करोगे काम चल जाएगा। चल जाएगा। एक कंपनी आएगी, मानो माइक्रोसॉफ्ट, वो बोलेगी जिस जिसका 7 सीजीपीए से ऊपर है आ जाओ, टेस्ट दे सकते हो। पर मान लो 400 बच्चे आ गए, पर उस कंपनी को सिर्फ 100 बच्चों का टेस्ट लेना है, तो वो शॉर्ट लिस्ट करेंगे कि यार जिन जिन बच्चों की सबसे हाई परसेंटेज है 100, उन बच्चों को पकड़ लाओ। और पता चला कट ऑफ आपकी नौ परसेंट, नौ सीजीपीए आई कि 9 सीजीपीए से ऊपर वाले बच्चे आ रहे हैं। तो जितनी अच्छी सीजीपीए रख सकते हो उतनी रखो, कोशिश करो 8 से ऊपर तो यार हमारी हो ही हो, राइट। 9 से ऊपर जाओगे तो यार बहुत ज्यादा एज मिल रहा होगा आपकी। बहुत बड़ी बड़ी जो कंपनियां आती हैं वो सीजीपीए को बहुत ज्यादा वेटेज देती हैं कि अच्छा यार सीजीपीए अच्छा मतलब मेहनती बच्चा है ये, अच्छा इसे कोडिंग भी आती है, लेके चले गए। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं इससे ज्यादा जोर नहीं डाल सकता इसके ऊपर। दूसरा स्टेप होता है आपका कोडिंग राउंड। यह है जिसमें हमारी मेन मेहनत लग रही होगी। अब कोडिंग राउंड के लिए यार आपको 3 चीजें सीखनी पड़ेंगी, पहले लैंग्वेज, फिर data structures and then algorithms. Language में सबसे बड़ा कंफ्यूजन बच्चों को आता है कि भैया यार मैं सी प्लस प्लस करूं, जावा करूं या पाइथन करूं, मेरे को बहुत ज्यादा कंफ्यूजन है। पहले तो हम सीख लेते हैं कि इन सारी लैंग्वेजेस से होता क्या है। सी प्लस प्लस यार आपका यूज हो रहा होता है, जैसे बिटकॉइन का हम एग्जांपल ले ले, माइक्रोसॉफ्ट का ऑपरेटिंग सिस्टम, एप्पल का ऑपरेटिंग सिस्टम, गेम डेवलपमेंट वगैरह चीजों में यूज हो रहा होता है। अगर आपको कॉम्पिटेटिव कोडिंग में बहुत आगे जाना है तो यार आपकी सी प्लस प्लस काफी फास्ट लैंग्वेज है एज कंपेयर टू जावा। अब फिर जब हम जावा की बात कर रहे होते हैं यार, जावा आपका यूज हो रहा होता है एंड्रॉइड डेवलपमेंट और वेब एप्लीकेशन में। सिमिलरली पाइथन आपका कहाँ यूज हो रहा होता है, machine learning, artificial intelligence, web apps भी आप इनसे बना सकते हो। अब यार यहाँ पे जब हम देखते हैं तो सबसे ज्यादा आपको फैसिनेटिंग लग रहा होगा पाइथन, यार आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कुछ फ्यूचरिस्टिक सा लग रहा है। सिंपल फैक्ट बताता हूँ, जब प्लेसमेंट की बात आती है तो पाइथन मतलब ये दोनों चीजें मतलब डेटा साइंस, डेटा एनालिस्ट जो कंपनी होती है वो आपको 5 लाख से लेके 12 लाख का पैकेज देंगी बस। और ये बस मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि ये वीडियो हमने Dream Companies के ऊपर बनाया, राइट। हाँ जी, तो ये चीजें अच्छी हैं। थर्ड और फोर्थ ईयर में आप प्रोजेक्ट बना रहे होते हो तब ठीक है आप एमएल और एआई के ऊपर बनाओ, पर जब मैं प्लेसमेंट स्पेसिफिक बात कर रहा हूं तो पाइथन को हम रिजेक्ट कर रहे होंगे। और इसका पीछे एक रीजन और ये है कि काफी कंपनीज आपको मुंह पे बोलेंगी कि यार आप पाइथन में अपना कोड नहीं लिखोगे। क्यों नहीं लिखोगे?
क्योंकि यार पाइथन के अंदर लाइब्रेरीज होती हैं, वो बड़ी बड़ी चीजें जो आपको सी प्लस प्लस में ऐसे बड़े बड़े कोड लिखने पड़ते हैं, पाइथन के अंदर आप बहुत छोटी लाइब्रेरीज ऐसे यूज करके दो चार लाइनों में खत्म कर सकते हो। तो एग्जामिनर कहता है तुम्हारा क्या टेस्ट हुआ, तुम तो लाइब्रेरी रट के आ गए। तो इसलिए पाइथन को हटा रहे हैं हम। कॉम्पिटिशन है हमारा सी प्लस प्लस और जावा, दोनों बहुत अच्छी लैंग्वेज है, दोनों में से कोई भी आंख बंद करके उठा लो। फिर भी अगर आप पूछो कि भैया एक स्पेसिफिक बताओ, अगर मैं प्लेसमेंट पे ही फोकस करना चाहता हूं, तो यार फिर मैं बोलूंगा सी प्लस प्लस थोड़ा सा एज ले जाती है। क्यों? जब हम अपने स्टेप नंबर थ्री में आते हैं यार, जो कि होता है हमारा टेक्निकल इंटरव्यू राउंड, तो यार उस राउंड के अंदर आपसे पॉइंटर्स के ऊपर क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। अब जो पॉइंटर्स टॉपिक है वो सिर्फ सी प्लस प्लस लैंग्वेज में है, जावा में नहीं है। फिर साथ में यार काफी बार आपके कुछ एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस आ जाते हैं, या थर्ड राउंड में आपसे बोलेंगे कि पेपर के ऊपर आपको कुछ सूडो कोड वगैरह लिखना है, तो आपसे यार काफी बार सी लैंग्वेज की चीजें पूछ ली जाती हैं, तो वहां पे आपको सी प्लस प्लस आता है तो आपको एक एज मिल रहा होता है। थर्ड बेनिफिट ये कि अगर आपको कॉम्पिटेटिव कोडिंग में और आगे जाना है, ठीक है, बहुत एक अच्छे लेवल पे जाना है, तो वहां पे आपका सी प्लस प्लस एक फास्टर लैंग्वेज होती है as compare to Java, right. Java का एज क्या है कि मान लो आपको एंड्रॉइड डेवलपमेंट वगैरह करना है तो वहां पे आपको थोड़ा सा एज मिल रहा होता है। अब एक छोटी सी फैक्ट और बता दूं, अगर आपको सी प्लस प्लस आती है, जावा सीखने के लिए आपको कितने दिन चाहिए? पंद्रह से बीस दिन, बस दो से तीन हफ्ते। अगर आपको जावा आती है तो सी प्लस प्लस सीखने के लिए आपको कितने दिन चाहिए? दो से तीन हफ्ते, दैट्स it, right. अब अभी अगर आप फ्रेशर बच्चे हो और हमें फॉलो करते हो, हमने जावा का कोर्स भी डाल रखा है यार, लास्ट ईयर डाला था, पर मैं आपको फिर भी बोलूंगा सी प्लस प्लस के कोर्स में आओ, क्योंकि इसके अंदर हमने टॉप सेवन फैकल्टीज लगा रखी हैं जिन्होंने गूगल, माइक्रोसॉफ्ट और जितनी भी बड़ी कंपनीज हैं सारी उखाड़ रखी हैं। एनिमेटेड कंटेंट है यूट्यूब के ऊपर, इससे अच्छा किसी ने नहीं बना रखा, और ऑफलाइन में तो वो बना ही नहीं सकते, ठीक है। लैंग्वेज सीखने के बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज होती है डेटा स्ट्रक्चर्स एंड एल्गोरिदम्स। इसको यार हम दो फेजेस में अपलोड कर रहे होंगे, phase one and phase two. Phase one में यार हमें लगेंगे लगभग 2.5 मंथ्स और आपको पढ़ने में भी लगेंगे लगभग दो से ढाई महीने। फेज टू जो है यार ये लंबा फेज है, इसमें अगर आप हम वैसे देखें तो तीन से चार महीने आपको लगेंगे, हमें अपलोड करने में सिर्फ लगेगा एक से डेढ़ महीना, क्योंकि यार इसमें प्रैक्टिस क्वेश्चंस बहुत होंगे जो कि आपको अपने एंड पे करने पड़ रहे होंगे। हम सारे बताएंगे, हिंट सॉल्यूशन सब देंगे, राइट। भैया फेज वन फेज टू ये दो चीजें क्यों करी आपने? इससे यार हम ये सारी कंपनी क्रैक कर सकते हैं जो कि आपकी है नब्बे प्रतिशत कंपनियां जो आपके कॉलेज में आ रही होंगी। फेज टू थोड़ा कॉम्पिटेटिव कोडिंग की तरफ इंक्लाइंड है, जो दस प्रतिशत मेजर कंपनीज होती हैं, जैसे कि गूगल हो गई, डीशॉ हो गई, अर्सेशियम हो गई, कोडनेशन हो गई, टावर्स रिसर्च हो गई, स्प्रिंकलर डायरेक्ट है, इन सब का क्या ब्रांड वैल्यू और पे पैकेज बहुत बढ़िया है, ठीक है। ये सारा यार थोड़ा सा आपका हाई एंड में पूछेंगे, ये डायनामिक प्रोग्रामिंग ज़्यादा पूछ रही होंगी, ये ग्राफ के क्वेश्चन ज़्यादा पूछ रहे होंगे, तुम्हें इनका मतलब नहीं पता, कोई बात नहीं, डरने की जरूरत नहीं है, सारी चीज़ें हम सीख रहे होंगे। फेज वन यार आपका सेवेंटी फाइव आवर्स का एनिमेटेड कॉन्टेंट है, राइट, और बस इतना ही चाहिए। साथ में हम नीचे नोट्स दे रहे होंगे, वो आपको करने हैं, प्रैक्टिस प्रो क्वेश्चंस दे रहे होंगे, वो आपको करने हैं, बस। हर दिन यार दस से पंद्रह बीस मिनट का आपका ऐसे कंटेंट डलता है, कभी आधा पौन घंटे का डलेगा, वो वो देखते रहना। डिनर कर रहे हो साथ में वीडियो देख लिया, थोड़ा सा लैपटॉप में प्रैक्टिस कर लिया, बस।
फर्स्ट ईयर से स्टार्ट हो जाना है आपको कंटिन्यूअस कंसिस्टेंटली। ये बहुत सीरियसनेस के साथ मैं बोल रहा हूं, ऐसा नहीं कि थर्ड ईयर में स्टार्ट करेंगे, नहीं भाई थर्ड ईयर में तो ले लेंगे। जैसे आपका सेमेस्टर स्टार्ट होगा थर्ड ईयर में, उस टाइम तो जॉब होगी हमारे हाथ में, इंटर्नशिप ले लेंगे हम। ग्रेट। फेज टू की जब हम बात करेंगे यार, उसके अंदर आपकी कॉम्पिटेटिव कोडिंग ज्यादा है, मोस्ट एक्सटेंसिव कोर्स है यूट्यूब के ऊपर, या फिर आप चाहे ऑफलाइन देखें, सबसे ज्यादा एक्सटेंसिव, सात बंदे बैठ के सिर्फ तुम्हें क्वेश्चन प्रैक्टिस करा रहे होंगे, ठीक है, ग्रेट, बहुत बढ़िया। तो इसके अंदर यार आपको तीन से चार महीने आपके एंड से लग रहे होंगे अगर आप टोटल टाइम की बात करें, या फिर आप पूरे साल में थोड़ा थोड़ा प्रैक्टिस करते रहो। बेसिकली अब आपको हर दिन एक से दो क्वेश्चन सॉल्व करना ही करना है। आप एक लय में आ गए हो, आप क्वेश्चन को पकड़ते ही पहचान रहे हो कि ओके यार ये इस इस प्रकार से हो रहा होगा। ग्रेट, डरना नहीं है यार, कुछ नहीं करने, सिर्फ वीडियो देखने हैं, जस्ट वॉच अपना कॉलेज गारंटीड प्लेसमेंट कोर्स। और यहाँ पे भी आपको सिर्फ लेक्चर्स देखने हैं यूट्यूब के ऊपर जो हम डाल रहे हैं। स्टेप नंबर थ्री होता है टेक्निकल इंटरव्यू राउंड। अब टेक्निकल इंटरव्यू राउंड में क्या होता है यार, डिपेंडिंग अपॉन आपके कॉलेज में कितने बच्चे हैं, ये दो से चार राउंड हो सकते हैं। अब इसके अंदर यार कंपनी तीन से चार चीज़ें पूछती हैं जो मैं आपको बता देता हूँ। पहला, आपके कुछ मेन सब्जेक्ट होते हैं जिनकी आपको नॉलेज होनी चाहिए, ये आपके सेमेस्टर के दौरान ही आपको पढ़ा दिए जाते हैं। Operating system, DBMS, networking, system design को कभी कभी कुछ कुछ केसेस में आपसे यार आर्किटेक्चर के भी क्वेश्चन पूछते हैं, बहुत कम रेयर केसेस में। तो ये चार सब्जेक्ट आपके टिप्स में होने चाहिए। नेक्स्ट आते हैं यार आपके data structures and algorithm, DSA मतलब डेटा स्ट्रक्चर एंड एल्गोरिदम के क्वेश्चंस पूछ लेंगे। क्या है ये जो हमने यहाँ पे पढ़ाना यार, आप यहाँ पे कोड कर रहे हो, अब आपसे वर्बली पूछ रहे हैं मुंह से या सूडो कोड लिखवा रहे हैं, तो आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना, बस यही लेक्चर्स देखने हैं, उसी से आपका ये वाला पार्ट भी स्ट्रांग हो रहा होगा। नेक्स्ट चीज होती है कि आपकी पजल्स पूछ लेंगे। पजल्स, अगर आपने लेक्चर नंबर वन देखा होगा तो उसके अंदर हमने एक ब्रेन टीजर करवाया था, राइट। तो वो आपसे पजल्स वगैरह पूछते हैं, वो आपको आंसर करने होते हैं। इसकी प्रैक्टिस भी हम अपने C plus plus placement course में करा रहे हैं, राइट, तो जो कि एक काफी बढ़िया बात है। फिर नेक्स्ट चीज है यार प्रोजेक्ट्स। प्रोजेक्ट्स मतलब कि आपने अपने कॉलेज के दौरान किन किन चीज़ों पर काम किया, कि मान लो सेकंड ईयर में यार मैंने वेब डी के ऊपर काम किया, थर्ड और फोर्थ ईयर में मैंने एम एल के ऊपर काम किया। तो जो भी आपने अपने सीवी में लिखा है वो सारी चीज़ें आपको पूरी पूरी पता होनी चाहिए, हर एक ऊपर से लेके नीचे तक, ठीक है। अगर समझ रहे हो ना, वो आपका जो, तो ये ये बाद की चीज़ें हैं मतलब, ठीक है, ये ये मैनेज हो जाती है। मेन आपका जंक ये है, ये है, और सबसे बड़ा तो ये जंक है। ग्रेट। फिर यार आपका आता है एचआर राउंड। एचआर राउंड क्या है कि अब बस आपसे कंपनी ने आपकी टेक्निकल स्किल्स देख ली हैं, अब आपको वो आपकी पर्सनालिटी देखना चाहते हैं, तो आपको एक एचआर राउंड के लिए बुलाते हैं। आपको वहाँ पे बहुत फॉर्मल रहना है। दो चार क्वेश्चन जो आपसे पूछे जाते हैं यूजुअली कि tell me about your failures, tell me about yourself. तो जब आप अपने बारे में बता रहे हैं तो बहुत फॉर्मल होके बताएं कि भाई ठीक है, मैंने यहाँ से स्कूलिंग करी थी, मेरे इतने इतने नंबर आए, यहाँ पे मैं कॉलेज आया, कॉलेज में मैंने इस प्रकार से पढ़ाई करी, ये ये प्रोजेक्ट करे, और इसलिए मैं आपकी कंपनी में आना चाहता हूँ, मैं इस पर्टिकुलर स्किल में आगे बढ़ना चाहता हूँ, ये मेरे को बहुत फैसिनेट करता है। इस प्रकार की आप चीज़ें बोलते हैं। फिर पूछ लेंगे what are your hobbies, तो जो भी आपकी हॉबी वगैरह है वो आपकी जेन्युइन हॉबी हो, उसके बारे में आपको सारी चीज़ें आगे पीछे की पता हो, करंट अफेयर्स भी पता हो थोड़े बहुत, राइट।
मतलब गलत मत फेंको, और फेंक भी रहे हो तो आपको उस चीज़ की सारी पता हो। फर्स्ट फेंको ही मत, अपनी जेन्युइन हॉबी लिखो वहां पे, राइट। फिर सीवी रेज्यूमे के अंदर यार अगर आपने कोई भी शब्द लिखा है तो उस शब्द के बारे में आपको पता होना चाहिए, क्योंकि एचआर उसी को पढ़ के आपसे क्वेश्चन पूछने वाला है। फिर आपकी पर्सनालिटी देखी जाती है, तो नॉर्मल जो व्यक्ति हैं, ठीक है, आ, गांधी जी की टोपी पहन के आपको सारे उत्तर देने हैं, अगर मैं लेमैन तरीके में <laughs> समझाने की कोशिश करूँ तो। अब यार इंडेक्स के बारे में हम बात कर लेते हैं। इंडेक्स हमारा क्या होगा, सारे के सारे वीडियोस किस हिसाब से किस डेट को डल रहे होंगे यहां पे हमें पता चल रहा होगा। तो यार हमने ये कोर्स स्टार्ट कर दिया था एट्थ अक्टूबर को, ठीक है। सबसे पहले हमने बेसिक्स के साथ स्टार्ट किया। ये आपको इंडेक्स दिख रहा होगा, programming fundamental, C plus plus language basically सिखा रहे हैं। फिर सेकंड वीक में हम क्या कर रहे होंगे, बेसिक नंबर सिस्टम वगैरह। तो ये डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको पूरी PDF मिल जाएगी। तो जो मैं फेज़ वन और फेज़ टू बता रहा था, फेज़ वन आपका यहां से स्टार्ट होता है, इधर से स्टार्ट होगा, और अब आप नीचे जाते जाओ, अब आप नीचे जाते जाओ, नीचे जाते जाओ, रिकर्शन, ठीक है, OOPS, S T L, vector, link list, ये सारे के सारे स्टैक्स, क्यूज, ये सारा फेज़ वन में है, बाइनरी ट्रीज, ये सारा का सारा, सारा का सारा, सारा का सारा। इनफैक्ट डायनामिक प्रोग्रामिंग को भी हम फेज़ वन में ही करा रहे होंगे यार। ग्राफ्स, तो लगभग यहां तक का जो कंटेंट है यार ये आपका फेज़ वन है, राइट। अब फेज़ टू के अंदर क्या हो रहा होगा, हम कॉम्पिटिटिव की दुनिया में अब घुस रहे हैं। यहां से हम स्टार्ट होंगे, क्वेश्चन प्रैक्टिस स्टार्ट हो गई है, नंबर थ्योरी, एडवांस कॉन्सेप्ट, ठीक है, question, string algorithm, segment trees. अब ये सेगमेंट ट्रीज है यार, ये अपने आप में काफ़ी बड़ा टॉपिक है, यूट्यूब पे बहुत कम दे रखा है इसे, डिटेल में बहुत कोई नहीं, हम जा रहे होंगे, ठीक है। बाइनरी इंडेक्स ट्रीज, ये सारे के सारे टॉपिक हैं, एच एल डी वगैरह ये तो पूछते भी नहीं है, फिर भी हम जा रहे होंगे क्योंकि कॉम्पिटेटिव में है। तो, uh, that's it, ये हमारा कोर्स स्ट्रक्चर होने वाला है। कितने टाइम तक अपलोड हो जाएगा सब कुछ हमने लिख दिया है यार, ठीक है, कि जनवरी तक ये कोर्स जा रहा होगा, जनवरी तक ये अपलोड हो रहा होगा। और इनफैक्ट सेकंड ईयर में यार काफ़ी आपके स्टेप इंटर्न प्रोग्राम भी होते हैं, कि जैसे आपका गूगल का स्टेप इंटर्न होता है, राइट, आपका, ऊबर ने भी निकाल रखा है, इंटुइट ने भी निकाल रखा है, अमेजॉन ने भी निकाल रखा है, तो ये सारे आप कर सकते हो। माइक्रोसॉफ्ट का कोडेस है लड़कियों के लिए, ज़्यादातर स्टेप इंटर्न प्रोग्राम्स यार, अ, गर्ल्स के लिए होते हैं, अ, काफ़ी बॉयज़ के भी हैं जिनके लिए मैं अब इंडिविजुअल वीडियोस बना रहा हूँ। पर मेहनत करो, ठीक है, और, अ, बहुत ज़्यादा मेहनत आप कर चुके हो, एक दो साल थोड़ा और करो, और ये मेहनत आपको खाएगी भी नहीं यार, क्योंकि जब मैं मेहनत बोल रहा हूँ मैं बस बोल रहा हूँ कि एक दो घंटे पढ़ाई कर लो कॉलेज के अंदर, उतना तो कर सकते हैं, राइट। तो बस ये कोर्स फॉलो करते रहो। इसके अंदर यार मैंने पूरी एनर्जी लगाई है, एक एक सेकंड जो हम डाल रहे हैं, पूरी टीम इसके ऊपर बैठती है। अच्छा नहीं लगा दोबारा रीशूट करो, इससे बेहतर ये डाल सकते हैं। एनिमेशन जब हम डालते हैं ना यार, तो आपका काम दस गुना बढ़ जाता है, ठीक है। एक नॉर्मल पढ़ाना और उसी चीज़ को आप अच्छे से विजुअलाइज करा पाओ, ठीक है। आपकी चाहे दो मिनट भी हम बचा रहे हों उस केस में कि यार आप पेपर पे पढ़ाते इस फंडे को आपको पंद्रह मिनट लगते हैं, एनिमेशन से हमें सिर्फ दस मिनट लगे, तो वो चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट होती है। एंड I hope आपको ये सारी चीज़ें पसंद आ रही हों। आप में से काफ़ियों का डाउट है कि भैया जावा कब होगा, पाइथन कब होगा। जावा यार हमने लास्ट ईयर डाला था, पर अगर आप ये पूछ रहे हो जावा एनिमेटेड कब होगा, तो उसमें अभी समय लगेगा, एक से डेढ़ महीना तो मिनिमम हमें लग रहा होगा। अगर आप पूछ रहे हो पाइथन कब डलेगा, तो पाइथन यार प्लेसमेंट के लिए है ही नहीं। तो मैं सबसे पहले जो पाइथन डालूंगा वो हम 10 से 15 दिन में डाल रहे होंगे, पर वो है क्लास ट्वेल्थ बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए, राइट। अगर आपको मशीन लर्निंग और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए पाइथन चाहिए तो उसमें अभी मैं आपको कोई प्रॉमिस नहीं कर रहा, पर डाउन the line तीन से चार महीने में हम वो चीज कर रहे होंगे। तब तक मैं आपको बोलूंगा कि आप प्लेसमेंट कोर्स पे फोकस करें। एक बार ये चीज स्ट्रांग हो गई, अब कॉलेज में अभी भी बचे हैं ना यार साढ़े तीन साल, उसमें क्या कर रहे होंगे, हम यही सीखेंगे, पाइथन सीखेंगे, अपने प्रोजेक्ट्स बनाओ एमएल और एआई के अंदर, वो प्रोजेक्ट से आपके यार सेमेस्टर में आपको क्रेडिट्स भी मिल रहे होंगे, साथ में आपको सीवी में भी लिखने को कुछ मिल रहा होगा। आप ऐप डेवलपमेंट करना चाहते हो, क्या लगना है हमें, दस पंद्रह दिन लगा के हम जावा सीख जाएंगे, उसके बाद आप ऐप डेवलपमेंट स्टार्ट करो, राइट। और इनफैक्ट अब तो यार कॉटलिन भी आ गई है आपकी, राइट। आपको वेब ऐप्स बनाने हैं, आप वो करो। आपको जीसॉक क्लियर करना है तो आप वेबडी में काम कर सकते हो। वेबडी में क्या सीखना है तो वो कोर्स भी हम निकाल रहे हैं। दस से पंद्रह दिन में आपका वेब डेवलपमेंट का कोर्स आ रहा होगा, जिसको एक उसी बंदे ने बनाया, कॉमर्स का बच्चा, जीसॉक क्लियर किया। तो हमारा मेन उद्देश्य यही है कि आप उस वेबडी को देख के खुद आप जीसॉक के लिए प्रिपेयर हो सके। तो सारी चीजें लाइंड अप हैं, आप बस रोज कंसिस्टेंट रहो और आपको कहीं पे मुंह उठा के देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, एक रुपया लगाने की कहीं जरूरत नहीं है। तो इसी के साथ आज का लेक्चर समाप्त करते हैं। तब तक के लिए see ya, have a good day, bye bye, take care. Energy एकदम सुपर हाई होनी चाहिए, ठीक है। कॉलेज के अंदर आए हैं, ये सत्रह अठारह उन्नीस साल की उम्र वापस नहीं आएगी और सबसे ज्यादा एनर्जेटिक हो। जैसे इक्कीस के होगे थोड़ी कम एनर्जी होगी, बाईस के और अभी जो आप रिस्क ले सकते हो, अभी जो आपके ड्रीम्स हैं, अभी जो हमारे विजन्स हैं, ठीक है। तो इसी के साथ समाप्त करते हैं, बाय बाय, टेक केयर।